हेलो बच्चो पिछले वीडियो में हमने जोड और घटाव का इस्तमाल कर उम्र का अंदाजा लगाना सीखा इस वीडियो में हम कुछ दिल्चस्प उदाहरन द्वारा इसके बारे में और जानेंगे राजू और बबलू चाचा को उनके घर की सफाई करने में मदद कर रहे हैं उन्हें चाचा की फाइलों के बीच एक इस तरहा का कागस मिला उन्होंने चाचा को उस कागस के बारे में पूछा तब चाचा ने उन्हें बताया कि वो उनका जन्म प्रमान पत्र है ये जन्म प्रमान पत्र क्या होता है चाचा? राजु ने चाचा से पूछा चाचा उन्हें समझा रहे हैं कि जन्म प्रमान पत्र हर व्यक्ति के जन्म पर बनाया जाता है उस पर उस व्यक्ति का नाम, जन्म की तारीक, इत्यादी, जरूरी जानकारी लिखी होती है अच्चू, क्या आप जन्म प्रमान पत्र के बारे में जानते हैं? क्या आप चाचा के जन्म प्रमान पत्र को देख कर बता सकते हैं कि चाचा का जन्म कौन सी तारीक को हुआ था? जी हाँ, चाचा का जन्म पंधरा फर्वरी 1962 में हुआ था, राजू और बबलू को चाचा की कुछ पुरानी तस्वीरे भी मिली बबलू ने चाचा की एक तस्वीर उठाई और देखा कि उस तस्वीर में चाचा स्कूल के युनिफॉर्म में है बबलू ने चाचा से पूछा कि उनकी उम्र उस वक्त कितनी थी तब चाचा ने उसे बताया कि तब वे बारह साल के थे बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि चाचा कौन से वर्ष में बारह साल के थे? आप चाहें तो विडियो को रोक कर इसका उत्तर ढून सकते हैं शाबाज बच्चो आपने इसका उत्तर बिल्कुल सही ढूनदा है चाचा का जन्म 1962 में हुआ और ये पता लगाने के लिए कि वे कौन से वर्ष में 12 साल के थे हमें क्या करना होगा? जी हाँ, हमें 1962 में 12 जोडने होंगे इस तरह चाचा कौन से वर्ष में 12 साल के थे? 1974 में अब राजु को चाचा की ऐसी तस्वीर मिली यहाँ चाचा अपने कॉलेज में नजर आ रहे हैं कॉलेज की तस्वीर में नीचे तारीक लिखी है बारा जून उननीस सो असी बचों, क्या आप बता सकते हैं कि चाचा की उम्र इस तस्वीर में कितनी थी? जी हाँ, अगर हम उननीस सो असी में से उननीस सो बासट खटाएं तो हम इस तस्वीर में चाचा की उम्र का पता लगा सकते हैं चाचा की उम्र इस तस्वीर में अठारा साल थी अब बबलू को चाचा के बचपन की तस्वीर मिली बबलू ने जब चाचा से पूछा तो पता चला कि चाचा इस तस्वीर में केवल छे महीने के थे बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि ये तस्वीर 1962 के किस महीने में ली गई थी? चाचा का जन्म फरवरी में हुआ था ये तस्वीर फरवरी से छे महीने बाद खीची गई थी तो फरवरी से छे महीने बाद कौन सा महीना आता है? अगस्त का इसलिए ये तस्वीर 1962 में अगस्त के महीने में खीची गई थी राजू और बबलू को चाचा की पुरानी तस्वीरे देख कर बहुत मज़ा आया चाचा ने उन्हें कहा कि अगर उनके पास थोड़ा और समय है तो वे उन्हें उनके बचपन की कुछ कहानिया सुना सकते हैं राजू और बबलू उच्साहित हो गए और चाचा उन्हें अपने बचपन के किस से सुनाने लगे बच्चों इस वीडियो में हमने कुछ दिल्चस्प उधारन द्वारा जोड और घटाव का इस्तमाल कर उम्र का अंदाजा लगाना सीखा अगले वीडियो में हम इस से संबंधित कुछ सामान्य गलतियों को देखेंगे अगले वीडियो में हम इस वीडियों को देखेंगे